वेलकम बैक गाइस आज तो मैं जो है सिखाने वाला हूँ तो कैसे ग्रिड ड्रॉ करते हैं। तो जनरली हम ग्रिड से जो है एक स्पेसिफिक और ज़्यादा एक्यूरेट बना सकते हैं। तो इसके लिए हमें जो चाहिए होगा पहले एक स्केल और फिर एक चाहिए होगा हमें जो क्या बोलते हैं मैकेनिकल पेंसिल और फिर आपको इसी दो चीज़ में मैं आपको सिखा दूँगा कि कैसे ग्रिड ड्रॉ करना। So let's begin the video and देखो कैसे बनता है। तो बेसिकली हम एक पेपर लेंगे और फिर एक स्केल लेंगे। तो जैसे होता है नीचे तक जो होता है ट्वेंटी एट सेंटीमीटर हमें रखना है, जो कि ट्वेंटी नाइन से भी ज़्यादा है। तो हमें कुछ कर देना है ट्वेंटी एट से ज़्यादा कुछ बचेगा तो फिर हम कर देंगे और ऊपर से यूएस हमको टेन सेंटीमीटर करवाना है और जो भी बचेगा हम उसको बॉर्डर ले लेंगे। तो फिर हम चलो इसे ड्रॉ कर लेते हैं। तो ड्रॉ करने के बाद हम जो है कैलकुलेट करेंगे। तो कैलकुलेट करना भी मैं आपको सिखा दूँगा कि कैसे कुछ क्या कैलकुलेट करना है, ठीक है। बाद जो है हम मतलब ए फोर साइज़ में कर रहे हैं, आपको तो पता ही होगा। तो चलो फिर लाइन खींचते हैं, सेंटीमीटर कैलकुलेट कर लेंगे। पहले छोड़ के वन वन सेंटीमीटर जो ट्वेंटी एट सेंटीमीटर तक छोड़ना है और यहाँ हाफ हाफ सेंटीमीटर पहले छोड़ देंगे, फिर बताते हैं क्या करना है। तो इसे कुछ कैलकुलेट कर कर लेना है आपको खुद से। कोई ना इजी है यार, तो कर लोगे आप, हर कोई कर लेता है तो आप क्यों नहीं कर सकते, कर लोगे, बहुत इजी है। तो ऐसे कुछ करने के बाद हम जो है नीचे ही ऊपर वो भी खींच लेंगे। तो यहाँ से कैलकुलेट कर लेंगे, कैलकुलेट करके जो है लाइन खींच लेंगे।
तो हाँ गाइज, मैं यहाँ पे बॉर्डर बना चुका हूँ, तो आपको भी बना लेना है। इसके बाद हम दो दो सेंटीमीटर, मैंने कहा था ना कैलकुलेट करेंगे, तो हमको दो दो सेंटीमीटर छोड़ के जो है डिस्टेंस में गैप मेंटेन करना है और फिर नीचे भी वही सेम प्रोसेस। तो मार लेते हैं। और याद रहे जैसा टू टू सेंटीमीटर करना है ना, नीचे भी करके ऐसे मतलब छोटा छोटा लाइन देके हमको वो नीचे तक खींच लेना है। तो ज़्यादा लंबा पेपर हो जाएगा। इसलिए जो है मैं बोलता हूँ कि लंबा स्केल जो होता है ना, थर्टी सेंटीमीटर का लंबा स्केल, वो यूज करे तो अच्छा बेटर परफॉर्मेंस रहेगा इस स्केल के मुकाबले। पर मेरा जो स्केल था वो स्टील का है, तो मैं प्लास्टिक का भी ले लूँगा, तो आप कर लेना, आपके पास है तो, पर कोई नहीं, दोनों स्केल में हो जाएगा, कुछ नहीं। फिर ऐसे ऐसे दो दो सेंटीमीटर आपको पहले खींच लेना है। अगर आपको बेस्ट ग्रिड ड्राइंग मेकर का आप भी का जो ऐप है उसको वो भी चाहिए तो मैं ही जल्द वीडियो लाऊंगा, तो टेंशन लेना मत। पर जो जैसे करना है आप कर सकते हो अभी, तो मैं जल्दी ही लाऊंगा वो वीडियो। तो कुछ नहीं, ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं है, बहुत ईजी है, आप कर लोगे। तो याद रखना है एक बात, बॉर्डर के बाद जो है ट्वेंटी टू टू सेंटीमीटर का गैप रखना है, और जो लाइन होगा हमारा वो नीचे तक ट्वेंटी एट होगा और ये जो होगा टेन सेंटीमीटर होगा, यानी आपको दो दो सेंटीमीटर खींच के छोड़ देना है और फिर नीचे से ऊपर और इस साइड से उस साइड को जोड़ लेना है, तो फिर बन जाएगा आपका ग्रिड। तो गाइस जो है आप देखो, और कुछ नहीं है इसमें, आप कर लोगे। तो देखो मैं फिर जहाँ मुझे लगेगा कि बोलना चाहिए तो मैं वहाँ पे वॉइस कवर करूँगा, टेंशन मत लो। तो गाइस हमने जैसे ऊपर से ऊपर किया था और नीचे किया था, हम इस साइड भी वहाँ, और ये वाला जो नीचे तक जाएगा ना तो वो ट्वेंटी एट का है, तो हम फोर्टीन ठो मारेंगे, मतलब जो मतलब जानने के लिए थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा लाइन फोर्टीन ठो मारेंगे टू टू सेंटीमीटर गैप में। तो ऐसे मार के हम उसके ऑपोजिट या फिर अल्टरनेट साइड भी कह सकते हैं, उस पर भी हम मारेंगे। तो मार के हम जोड़ लेंगे तो बन जाएगा आपका ग्रिड। तो फिर देखो गाइस, जब समझ लोगे।
मैंने जैसे मैंने बोला था उस साइड कंप्लीट होने के बाद हम इस साइड भी मारेंगे, जो छोटा छोटा लाइन होता है जानने के लिए। तो पहले मार लीजिए, फिर मैं आपको बताता हूँ आगे क्या करना है। तो इसी सिचुएशन को देखने के लिए देख के मैंने बोला था आपको अगर लॉन्ग स्केल होगा तो अच्छा रहेगा। यहाँ पर स्टील स्केल भी यूज कर, कर सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। तो ऊपर से नीचे तक जो हमारा लाइन रहेगा उसे पहले हम जोड़ लेंगे, फिर जो इस साइड से उस साइड है उसको भी जोड़ देंगे तो बन जाएगा हमारा ग्रिड। तो बाकी बाकी छोटा छोटा है मतलब जो लाइन इधर उधर खींचे जाते हैं वो कोई नहीं, आपको आप बाद में इरेज भी कर सकते हो, नहीं तो फिर जब शेडिंग करोगे तो वो ब्लेंड हो जाएगा उसके साथ, तो वो इतना पता नहीं चलेगा। तो आप उसको मतलब इरेज कर सकते हो, नहीं तो फिर उसको आप स्किप भी कर सकते हो, तो ये आपकी मर्जी है। तो देखो गाइस यार पहले लाइन खींच लेंगे हम।
तो हमने जैसे उस तरफ खींचा था तो इस तरफ भी हम खींच लेंगे। तो स्केल की मदद से यहाँ पर मैं बोल रहा बोल रहा हूँ कि थोड़ा जो ज़्यादा लंबा स्केल होता है तो यहाँ पे मदद करेगा। तो आपको इस पॉइंट से उस पॉइंट को जोड़ के एकदम नीचे तक चले जाना है, तो फिर आपको देखते हैं रिजल्ट क्या बनता है।
तो हमारा ग्रिड जो है बन के रेडी हो चुका है। तो आप ये छोटा मोटा जो मैंने बोला था लाइन खींचे जाएगा तो, तो कुछ नहीं हो, बाद में ब्लेंड हो जाएगा, तो आपको इरेज भी कर सकते हो, नहीं तो छोड़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसके बाद जो है आपको ग्रिड ये बन गया है। तो कैसा बना है वीडियो कमेंट करना और।
एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए।
खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।